भारत ने जो आज किया है वह हर देश के बस की बात नहीं है, बल्कि अमेरिका व यूरोपीय देश भी नहीं कर पाए। दुनिया में जो एल्युमिनियम की मार्केट है वह तेजी से बढ़ रहा है। अलग अलग चीज़ों में इसका बहुत ही बड़े लेवल में उपयोग होता है, क्योंकि यह हल्का पदार्थ है और यह पानी से खराब कम होता है। एल्युमिनियम का यूज बहुत ही ज़्यादा लेवल में होने लगा है। आने वाले टाइम में इसका बहुत ज़्यादा यूज होगा। इसी वजह से इसका मार्केट हर साल 6 से 7 परसेंट की रफ्तार से बढ़ रहा है और इसलिए कहा जा रहा है कि 2023 में इसकी मार्केट 300 बिलियन के आसपास है। आने वाले 2026 तक करीब 400 बिलियन तक पहुंच जाएगी। दुनिया के बड़े बड़े देश हैं वह इस मार्केट पर कब्जा करना चाहते हैं, क्योंकि जितना कब्जा उनका इस मार्केट पर होगा उतना ही उनकी जीडीपी ग्रोथ होगी। सबसे खास बात यह है, एल्युमिनियम मार्केट से इकोनॉमी नहीं बढ़ती बल्कि उससे भी ज़्यादा आपकी जॉब क्रिएशन होती है। एल्युमिनियम मार्केट में सबसे ज़्यादा नौकरियां जनरेट होती है, इसी कारण भारत तेजी से इस मार्केट में कब्जा कर रहा है। दुनिया में सबसे ज़्यादा एल्युमिनियम का एक्सपोर्ट कनाडा करता है। हर साल 9 बिलियन टन एल्युमिनियम एक्सपोर्ट करता है। और दूसरे नंबर पर आता है रूस, जो करीबन 8.7 बिलियन टन एल्युमिनियम एक्सपोर्ट करता है। हाल ही में खबर निकलकर सामने आई है कि दुनिया के दूसरे सबसे बड़े एल्युमिनियम एक्सपोर्टर रूस को भारत ने एल्युमिनियम का एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया है। बाकी आपको क्या लगता है, भारत एल्युमिनियम एक्सपर्ट नंबर एक पर आएगा या नहीं? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो को एक लाइक करके अपने मित्रों तक शेयर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके। इसी तरह और भी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।